दोस्तों, झारखंड के एक और जिला के तरफ से बहुत बढ़िया 311 पोस्ट पे चौकीदार का फॉर्म निकाला गया है। ये वैकेंसी जो है ये रखा गया है रांची डिस्ट्रिक्ट के तरफ से। बहुत बढ़िया वैकेंसी है। अगर आप लोगों ने भी टेंथ पास किया है और रांची से बिलोंग करते हैं तो आप इस फॉर्म को भर सकते हैं। अगर आपका घर रांची डिस्ट्रिक्ट के मतलब अंदर नहीं पड़ता है तो आप इस फॉर्म को नहीं भर सकते हैं। ये मैं पहले ही ये बात बता देता हूँ ताकि आप अपना टाइम खराब ना करें। दोस्तों, रांची के लोग ही इस फॉर्म को भर सकते हैं। टोटल तीन सौ ग्यारह पोस्ट पर वैकेंसी है। फॉर्म को भरने के लिए आपके पास एप्लीकेशन फॉर्म होना चाहिए। एप्लीकेशन फॉर्म आप लोग W W W dot Ranchi dot N I C dot in से जाके डाउनलोड कर सकते हैं या मेरे व्हाट्सएप या telegram group से ले सकते हैं। और इसके साथ आपके पास चार पासपोर्ट साइज फोटो होना चाहिए। फॉर्म भरने में आपको चार फोटो का जरूरत लगेगा। और इसके साथ साथ अगर हम बात करें तो आपको एक ऐसा इन्वलप का जरूरत लगेगा। इन्वलप का मतलब होता है लिफाफा। लिफाफा आपको किताब के दुकान में मिल जाएगा। इसी लिफाफा के अंदर आपको एप्लीकेशन फॉर्म और डॉक्यूमेंट्स को रख के भेजना होता है। ये हो गया इसके अंदर लगने वाला फॉर्म भरने में जरूरी चीज। अब बात करते हैं किसी भी फॉर्म को भरने से पहले आपको नोटिफिकेशन समझना होगा। बिना नोटिफिकेशन समझे अगर आप फॉर्म को भरेंगे तो कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ गलत हो जाएगा। तो ये है इसका नोटिफिकेशन। इस नोटिफिकेशन को भी मैं रांची के ऑफिशियल वेबसाइट से डाउनलोड किया हूँ। अगर आप देखिएगा तो यहाँ पे विज्ञापन संख्या बताया हुआ है, उसके बाद यहाँ पे बताया हुआ है इसके बारे में। अगर हम नीचे बात करें तो यहाँ पे टोटल फॉर्म है जिसमें से तीन सौ ग्यारह पोस्ट पे फॉर्म निकाला गया है। अनुकंपा के लिए, जो अनुकंपा का मतलब होता है जिनके माता पिता जो है ना इसमें अनुकंपा होता है, तो उनके लिए सोलह रखा गया है। और वास्तविक में जिस पर आवेदन आमंत्रित की जा रही है वो दो सौ पंचानवे है। यहाँ पे आगे बात करें तो आगे बताया हुआ है कि जैसे जो किनको किनको रिजर्वेशन दिया जाएगा, तो रिजर्वेशन के बारे में बताया गया है कि खेलकूद वाले को दो परसेंट और यहाँ पे देखिए कार्मिक प्रशासनिक सुधार राजभाषा विभाग के संकल्प के लिए चार परसेंट दिया जाएगा। उसके बाद यहाँ पे राजभाषा विभाग के संकल्प संख्या दिनांक के लिए जनजाति अनुसूचित जनजाति आरक्षण कोटे में दो परसेंट दिया जाएगा। शैक्षणिक योग्यता की अगर हम बात करें, रिजर्वेशन के बाद नीचे लिखा हुआ है पाँच नंबर में, तो चौकीदार पद के लिए आवेदन करने के लिए आपको टेंथ क्लास पास होना चाहिए किसी भी बोर्ड से। उम्र सीमा की अगर हम बात करें तो न्यूनतम आपको अठारह वर्ष होना चाहिए। और यहाँ पे आगे बात करें तो बताया गया है कि अनारक्षित में अधिकतम पैंतीस वर्ष से कम होना चाहिए, पिछड़ा और अत्यंत पिछड़ा वर्ग में सैंतीस वर्ष से कम होना चाहिए। महिला अगर वो अनारक्षित है या पिछड़ा वर्ग है या अत्यंत पिछड़ा वर्ग है तो अड़तीस साल से कम होना चाहिए। अनुसूचित जनजाति अनुसूचित जाति के लिए अगर आप पुरुष हैं या महिला हैं तो चालीस वर्ष से कम होना चाहिए। आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग के लिए पैंतीस वर्ष से कम होना चाहिए। यहाँ पे आगे बताएं तो जैसे विकलांग जो होते हैं, निःशक्तता यानी कि जिनको कम सुनाई देता है या आंख से थोड़ा कम दिखाई देता है, तो उनको बताया गया है कि दस वर्ष का एज में छूट दिया जाएगा। इसके अलावा उनको दस वर्ष का छूट दिया जाएगा जिनके पास विकलांगता का सर्टिफिकेट है। यहाँ पे आप बात करें तो बताया गया है कि आयु सीमा की गणना एक जुलाई दो हज़ार चौबीस को किया जाएगा, यानी कि एक जुलाई दो तक आपका एज 18 साल हो जाना चाहिए और इस तरह जितना बताया गया है इससे ज़्यादा नहीं होना चाहिए, इसके बीच में ही होना चाहिए। बताया गया है कि अभ्यर्थी को संबंधित बीट क्षेत्र का अस्थायी निवासी होना अनिवार्य है जिस बीट के लिए वो आवेदन दे रहे हैं। यानी कि आपको है ना, जिस मतलब जिस गांव के लिए आप आवेदन दे रहे हैं उस गांव का निवासी आप अगर हैं तो भी आप इस फॉर्म को भर सकते हैं। अभ्यर्थी को साइकिल चलाने का ज्ञान होना चाहिए। बताया गया है कि नियुक्ति की प्रक्रिया एक स्तरीय लिखित परीक्षा होगी। लिखित परीक्षा 50 अंकों की ली जाएगी। लिखित परीक्षा में जिला से संबंधित सामान्य ज्ञान एवं भाषा, हिंदी, अंग्रेजी, संस्कृत, जनजातीय भाषा, मुंडारी, उसके बाद कुडुख, यहाँ पे खड़िया हो, संथाली हो, क्षेत्रीय भाषा नागपुरी, उसके बाद पचपरगनिया, उसके बाद कुंडमाली, बंगाला, उर्दू से संबंधित प्रश्न पूछे जाएंगे। उल्लेखित भाषाओं में से किसी एक भाषा की परीक्षा विकल्प के आधार पर अभ्यर्थी दे सकेंगे। लिखित परीक्षा में न्यूनतम 30% अंक प्राप्त करना अनिवार्य होगा। सफल उम्मीदवारों की सूची एक अनुपात तीन की संख्या में तैयार किया जाएगा। यानी कि अगर हम टोटल वैकेंसी की बात करें तो 311 पोस्ट पे वैकेंसी है, तो रिटन एग्जामिनेशन में 311 के 3 गुना कैंडिडेट्स को पास किया जाएगा। शारीरिक मापदंड की अगर हम बात करें तो ये आगे बताया हुआ है कि जैसे आपका हाइट 160 सेंटीमीटर होना चाहिए जनरल कैटेगरी में और ईडब्ल्यूएस कैटेगरी में, पिछड़ा वर्ग और अन्य पिछड़ा वर्ग में 160 सेंटीमीटर, अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति में एक सौ पैंसठ से एक सौ पचपन सेंटीमीटर, महिलाओं के लिए 148 सेंटीमीटर चाहिए। आगे यहाँ पे बात करें तो बताया गया है कि लिखित परीक्षा के पाठ्यक्रम सामान्य ज्ञान एवं स्थानीय भाषा से संबंधित 50 बहुविकल्पीय प्रश्न जिसके लिए 1.5 घंटे का समय होगा। गलत उत्तर के लिए कोई अंक की कटौती नहीं की जाएगी, यानी कि निगेटिव नंबर इसके एग्जाम में नहीं रहेंगे। शारीरिक जांच लिखित परीक्षा में उत्तीर्ण एवं शारीरिक माप में अंकित न्यूनतम शारीरिक मापधारी अभ्यर्थी शारीरिक जांच में भाग लेंगे। जो लोग रिटन एग्जामिनेशन को पास करेंगे उनको जो है ना 1 मील की दौड़ करना होगा, यानी कि 1600 मीटर का रनिंग करना होगा। पुरुष के लिए अगर वो 5 मिनट से पहले करते हैं तो 20 नंबर दिया जाएगा और 5 मिनट के बाद और 6 मिनट के अंदर करते हैं तो 10 नंबर दिया जाएगा। महिला के लिए अगर 8 मिनट से पहले करती हैं तो 20 नंबर दिया जाएगा, 8 मिनट और 10 मिनट के बीच में करती हैं तो 10 नंबर दिया जाएगा। आगे बात करें यहाँ पे जैसे कि जैसे जो लोग मतलब पहले से चौकीदार पोस्ट पे काम किए हैं उनको एक वर्ष का 2 नंबर दिया जाएगा, अधिकतम 20 अंक अंक जो है ना दिया जाएगा, मतलब जैसे उनके पास जो एक्सपीरियंस है उसके आधार पर। मेधा सूची जो होगा वो लिखित परीक्षा में प्राप्त अंक, शारीरिक जांच में प्राप्त अंक एवं कार्य अनुभव में प्राप्त अंक के योग्य के आधार पर तैयार किया जाएगा। यानी कि जहां जहां भी आपको नंबर मिला है सभी को जोड़ के मेरिट बनाया जाएगा। जो लोग मेरिट में आएंगे उनकी चिकित्सा परीक्षा ली जाएगी, यानी कि मेडिकल किया जाएगा। जो लोग मेडिकल भी फिट होते हैं उनको जो है ना नियुक्ति दिया जाएगा। अब बात करते हैं यहाँ पे वेतन का, तो वेतन लेवल 1 का सैलरी चौकीदार में दिया जाएगा, जिसको हम 18,000 से 56,000 के 900 के बीच में रखा जाएगा, यानी कि लगभग आपका सैलरी 30 से 32,000 रुपये इन हैंड सैलरी आपका बनेगा। आवेदन करने की प्रक्रिया में यहाँ पे बताया गया है कि उपरोक्त योग्यता सह अर्हता रखने वाले उम्मीदवार से विविध प्रपत्र में आवेदन पत्र आवश्यक कागजात यथा जैसे कि शैक्षणिक अंक पत्र, प्रमाण पत्र, स्व अभिप्रमाणित प्रति, आरक्षण के दावा हेतु सक्षम पदाधिकारी द्वारा निर्गत अध्ययन आवासीय प्रमाण पत्र, जाति प्रमाण पत्र, जन्म तिथि से संबंधित शैक्षणिक प्रमाण पत्र तथा कार्य अनुभव प्रमाण पत्र। उसके बाद यहाँ पे बताया गया है कि साथ में सौ अभिप्रमाणित दो पासपोर्ट साइज फोटो संलग्न करते हुए 25 अगस्त 2024 तक प्रभारी अप उप समाहर्ता जिला सामान्य शाखा रांची में यहाँ पे आपको जो है ना फॉर्म को भेजना है। कहाँ? समाहरणालय रांची ब्लॉक ए द्वितीय तल्ला कमरा संख्या दो सौ नौ Ranchi eight three four double zero one में आवेदन जमा करा सकते हैं। पच्चीस आठ दो हज़ार चौबीस के बाद जो भी आवेदन जमा कराएंगे उस आवेदन पर विचार नहीं किया जाएगा। किसी अन्य कार्यालय में आवेदन जमा करने पर उनका आवेदन स्वतः निरस्त समझा जाएगा। आवेदन को बंद मतलब यहाँ पे आवेदन को बंद लिफाफे में निबंधित डाक स्पीड पोस्ट से भेजा जा सकता है। अन्य विवरण जिला के आधिकारिक website W W W dot Ranchi dot N I C dot in पर देखा जा सकता है एवं प्रपत्र को डाउनलोड किया जा सकता है। परीक्षा शुल्क बताया गया है कि अनारक्षित आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग, पिछड़ा वर्ग, अन्य पिछड़ा वर्ग के लिए दो सौ रुपये, अनुसूचित जनजाति और अनुसूचित जाति के लिए सौ रुपये रखा गया है, जो कि आप पोस्टल ऑर्डर या बैंक ड्राफ्ट के माध्यम से पे कर सकते हैं। बैंक ड्राफ्ट या पोस्टल ऑर्डर बनवाएंगे वो आप उपायुक्त रांची के नाम से बनवाएंगे। दिव्यांग अभ्यर्थी और महिला अभ्यर्थी के लिए परीक्षा निःशुल्क है। परीक्षा की तिथि एवं प्रवेश पत्र जो है ना निर्गत करने की सूचना दैनिक स्थानीय समाचार पत्रों के लिए जो है ना उसके माध्यम से दिया जाएगा। आवेदन करने भेजने का पता जो है वो यहाँ पे बताया गया है। अब बात करते हैं कि फॉर्म को कैसे भरना है। तो ये जानने से पहले आपको ये जानना होगा कि जैसे बताया गया है कि आपको मतलब बीट संख्या से जिस बीट संख्या पे आप आवेदन दे रहे हैं वहाँ के आप निवासी हों। तो यहाँ पे जैसे देखिए सबका नाम लिखा हुआ है। अब बात करते हैं फॉर्म को भरने का। तो सबसे पहले फोटो चिपका के इसके ऊपर सिग्नेचर कर देना है। गृह जिला का नाम तो आपको रांची लिखना है। अंचल का नाम तो जिस अंचल से आप बिलोंग करते हैं इसके नोटिफिकेशन में आप खोजेंगे कि उस अंचल में वैकेंसी कहाँ है। जैसे ये है अंचल का नाम, आप देखिएगा अंचल का नाम, तो इसमें से जिस अंचल में आप बिलोंग करते हैं उस अंचल का नाम आप यहाँ पे लिखेंगे। क्षेत्र का नाम, आवेदित बीट क्षेत्र का नाम, तो यहाँ पे आप देखिएगा तो लिखा हुआ है यहाँ पे अभियुक्ति जो है ना आवेदित बीट क्षेत्र का नाम, तो यहाँ पे देखिए बीट का नाम लिखा हुआ है, तो इस तरह आपको बीट का नाम लिख देना है। बीट संख्या, तो यहाँ पे आप देखिएगा तो बीट संख्या ये रहा, बीट संख्या, इसमें से आपको देख के बीट संख्या लिख देना है। ग्राम का नाम, तो आपको गांव का नाम यहाँ पे देखने को मिलेगा, इसमें से जिस गांव से आप बिलोंग करते हैं उसको यहाँ पे लिख देंगे। यानी कि आप जहाँ पे ये भरेंगे ना, जिस जगह मतलब जिस जगह का यहाँ पे डिटेल्स भरेंगे उस जगह का निवासी आपको होना अनिवार्य है। फिर यहाँ पे आपको अपना नाम हिंदी में लिखना है, फिर यहाँ पे अंग्रेजी में लिखना है, पिताजी का नाम हिंदी में लिखना है, अंग्रेजी में लिखना है। कोई शादीशुदा महिला उम्मीदवार है तो यहाँ पे अपने पति का नाम हिंदी में और इंग्लिश में लिख सकती हैं। फिर यहाँ पे आपको जो है ना जन्म तिथि अंकों में और शब्दों में, तो अंकों में और शब्दों में कैसे लिखना है, तो सबसे पहले यहाँ पे पच्चीस लिख देना है, जिसमें अपना डेट ऑफ बर्थ यहाँ पे लिख दे रहा हूँ। ये मेरा डेट ऑफ बर्थ हो गया। अब यहाँ से ऐसे कर देंगे और फिर हमको क्या करना है कि अब यहाँ पे हमको हिंदी में लिख देना है। जैसे मैं यहाँ पे लिख देता हूँ पच्चीस जून और दो हज़ार क्या लिखना है, हज़ार दो, मेरा है 2002 है, तो इस तरह से हम लिख देंगे। फिर यहाँ पे एक सात दो हज़ार चौबीस को उम्र काउंट करके बताना है कितने साल कितने महीने कितने दिन के हो रहे हैं। आवेदक का स्थानीय जनजातीय क्षेत्रीय भाषा का नाम, जैसे आवेदक का स्थानीय भाषा हिंदी या अंग्रेजी या संस्कृत में से तो हिंदी होगा। फिर यहाँ पे जनजातीय भाषा, यहाँ पे जनजातीय भाषा मुंडारी, कुड़खू, खड़िया या संथाली हो सकता है। क्षेत्रीय भाषा की अगर हम बात करें तो नागपुरी, पचपरगन्नी, कुंडामाली, बंगाली, उर्दू, इस तरह स्लैश दे दे के आपको तीनों भाषा का बताना है। फिर यहाँ पे आपको अस्थायी पता, तो गांव का नाम, पंचायत, पोस्ट ऑफिस, थाना, अंचल, बीट संख्या, बीट संख्या, बीट का नाम, उसके बाद यहाँ पे जिला का नाम, मोबाइल नंबर, मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी और पत्राचार का पता आपको लिखना है। फिर यहाँ पे आपको लिखना है आवेदित पद का नाम, तो चौकीदार लिखा हुआ है। उसके बाद अगर हम बात करें तो आपको शरीर पे दो कटे का निशान बताना है, जैसे कि मैं यहाँ पे लिखा हूँ दाहिने पैर पे कटे का निशान और गर्दन के बीच में तिल, इसी तरह से आप अपने शरीर का दो निशान बताएंगे। उसके बाद क्वालिफिकेशन के बारे में बताएं तो अपने बोर्ड का नाम बता देना है जहाँ से आप 10वीं पास किए हैं, किस वर्ष किए हैं, कितना नंबर आपको मिला है और कितना परसेंट से आप पास किए हैं। फिर यहाँ पे जेंडर में आपको टिक करना है, महिला है तो महिला के सामने बॉक्स बना है इसमें, अगर पुरुष है तो पुरुष के सामने बॉक्स बना है इसमें। यदि आप दिव्यांग हैं तो उसका प्रमाण पत्र आपको संलग्न करना होगा और बताना होगा कि आप किस तरीके के विज्ञान हैं, मतलब विकलांग हैं, अंधापन है या स्वलीनता है या बहरापन है, जिस तरह का है उस तरह का यहाँ पे बताएंगे। उसके बाद यहाँ पे आपको जो है यदि खिलाड़ी हैं तो उसका प्रमाण पत्र संख्या यहाँ पे लिखेंगे और उस तिथि का डेट लिखेंगे जिस तिथि को आपको प्रमाण पत्र मिला था, और उपलब्धि के बारे में बताए हैं कि कैसा आपको उपलब्धि है। अभ्यर्थी अपना श्रेणी बताएंगे कि अनारक्षित हैं, कि आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग हैं, कि पिछड़ा वर्ग हैं, कि अत्यंत पिछड़ा वर्ग हैं, या अनुसूचित जाति है या अनुसूचित जनजाति है। आवासीय प्रमाण पत्र का यहाँ पे आपको संख्या लिखना है और निर्गत की तिथि बताना है। फिर यहाँ पे 13 नंबर में जाति प्रमाण पत्र का संख्या लिखना है और निर्गत तिथि बताना है। अगर आप ईडब्ल्यूएस से बिलोंग करते हैं तो 15 नंबर में आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग का प्रमाण पत्र संख्या यहाँ पे लिखना है, निर्गत तिथि लिखना है। आचरण प्रमाण पत्र संख्या सब किसी को लिखना है, आपको पुलिस ऑफिस से बनवा लेना है और निर्गत की तिथि यहाँ पे लिख देना है। दो फोटो आपको अतिरिक्त संलग्न करना है। अगर आपके खिलाफ कोई आपराधिक मामला दर्ज हुआ है तो उसके बारे में आप जानकारी देंगे, नहीं तो खाली छोड़ देंगे। उस अगर आपके पास कार्य अनुभव है, जैसे कि चौकीदार पे कोई अगर काम किए हैं तो किस अंचल में काम किए हैं, किस थाना में काम किए हैं, किस बीट संख्या में काम किए हैं, अवधि कितने वर्ष आप काम किए हैं, ये आपको फिल कर देना है। फिर यहाँ पे तिथि बताना है जिस तिथि को आप फॉर्म को भर रहे हैं, जिस जगह से भर रहे हैं उस जगह का नाम लिख देंगे और यहाँ पे सिग्नेचर कर देंगे। दूसरा पेज भी हमारा फिल हो चुका है। तीसरे पेज में आपको फोटो चिपका के क्रॉस सिग्नेचर कर देना है, आवेदित पद का नाम चौकीदार लिख देना है, अपना नाम, अपने पिताजी का नाम और अपना पूरा एड्रेस लिख देना है। यहीं आपको चार चीज़ फिल करना है। नीचे ये केवल कार्यालय द्वारा भरा जाएगा तो आपको फिल करने की कोई ज़रूरत नहीं है। अब इसके साथ अगर हम बात करें तो ये हमारा 3 पेज का एप्लीकेशन है।
इस एप्लीकेशन को भरने के बाद आपको डॉक्यूमेंट्स क्या क्या लगाना है, तो डॉक्यूमेंट्स जैसा कि मैं आपको नोटिफिकेशन में समझा दिया हूँ, फिर भी एक बार समझा देता हूँ। ये आप देखिए, ये डॉक्यूमेंट्स आपको जो है ना जीरोक्स करा लेना है। सभी डॉक्यूमेंट्स, कोई भी डॉक्यूमेंट्स आप ओरिजिनल नहीं भेजेंगे। जैसे कि आधार कार्ड का जीरोक्स करा लेंगे, टेंथ का मार्कशीट एंड सर्टिफिकेट का जीरोक्स करा लेंगे, ट्वेल्थ का सर्टिफिकेट एंड मार्कशीट का जीरोक्स करा लेंगे, कास्ट सर्टिफिकेट अगर आप S C S T O B C category से हैं तो इसका जीरोक्स करा लेंगे, ई डब्ल्यू एस सर्टिफिकेट अगर आप ई डब्ल्यू एस कैंडिडेट्स हैं तो इसका जीरोक्स करा लेंगे, अगर आपके पास ड्राइविंग लाइसेंस है तो इसका भी जीरोक्स करा लेंगे, अगर आपके पास एक्सपीरियंस है चौकीदार पोस्ट पे काम करने का तो उसका जीरोक्स करा लेंगे, अगर आप एक सर्विस मैन हैं तो डिस्चार्ज बुक का आपको जो है ना जीरोक्स करा लेना है, दो एक्स्ट्रा फोटो आपको ले लेना है और फोटो के ऊपर आपको सिग्नेचर कर देना है। ये हो गया हमारा डॉक्यूमेंट्स। अब आपको क्या करना है कि एक इन्वलप यानी कि लिफाफा आपको किताब के दुकान से खरीद के लाना है और लेफ्ट साइड में आपको लिखना है ऊपर में, यहाँ से आपको अपना नाम, गांव का नाम, पोस्ट ऑफिस का नाम, थाना, जिला और झारखंड लिख देना है, पिन कोड लिख देना है, मोबाइल नंबर लिख देना है। भेजने का जो पता है वो यहाँ तक आप लिख देंगे, प्रभारी उप समाहर्ता जिला सामान्य शाखा, उसके बाद रांची संग्रहालय, रांची ब्लॉक ए, द्वितीय तल्ला, कमरा संख्या 209, रांची पिन 834001। ये इसका भेजने का पता हो गया। जैसा कि मैं आप लोगों को बताया था कि इसमें अप्लीकेशन फ़ी भी आपका लगेगा। अप्लीकेशन फ़ी कितना लगेगा, तो जैसे अगर आप दो सौ रुपये देंगे जनरल ओबीसी ईडब्ल्यूएस कैटेगरी वाले, एससी एसटी वाले सौ रुपये देंगे। तो ये जो हो गया हमारा दो फोटो हो गया और जो जो डॉक्यूमेंट्स मैं आपको दिखाया उस डॉक्यूमेंट्स को मैं एक बार और दिखा देता हूं ताकि आपसे कोई कंफ्यूजन ना हो। इसको सेल्फ अटेस्टेड करना है। सेल्फ अटेस्टेड का मतलब होता है कि इसके फोटोकॉपी पे साइन करके डेट लिख दीजिएगा और एप्लीकेशन फॉर्म के जस्ट नीचे आपको क्या करना है कि आपने जो जो डॉक्यूमेंट्स लगाया है इसको सेल्फ मतलब पिनअप कर देना है। पिनअप का मतलब होता है कि सबको सीरियल वाइज से रख के और स्टेपलर से पिन कर देंगे और पिन करने के बाद इसको फोल्ड कर लेना है। फोल्ड करने के बाद इसी के बीच में जो जो मैं फोटो बताया हूँ ये दोनों फोटो को रख लेना है और जो आप पोस्टल ऑर्डर या डिमांड ड्राफ्ट के माध्यम से एप्लीकेशन फी पे कर रहे हैं उसको भी रख लेना है और इस इन्वलप के बीच में आपको इन सब को रख देना है, यानी कि डॉक्यूमेंट्स को, एप्लीकेशन फॉर्म को, दो फोटो को और जो डिमांड ड्राफ्ट है उसको रख देना है, गोंद से चिपका देना है और चिपकाने के बाद इस एड्रेस पे आपको जो है ना पोस्ट ऑफिस के माध्यम से भेज देना है 25 अगस्त 2024 से पहले। अगर जैसे ही आपका फॉर्म पहुंच जाता है तो आपको 25 अगस्त से पहले तो आपको बस एडमिट कार्ड का इंतजार करना है। एडमिट कार्ड का मतलब आपको चेक करना है कि कब एडमिट कार्ड आया और कब क्या होगा। तो आपको जो है ना गूगल पे W W W dot Ranchi dot N I C dot in पे आप जाके चेक कर सकते हैं। तो इस तरीके से आज के इस वीडियो में आपने जाना कि रांची के तरफ से बहुत बढ़िया, रांची डिस्ट्रिक्ट के तरफ से बहुत बढ़िया चौकीदार का 311 पोस्ट वैकेंसी निकाला गया है। इस वैकेंसी का ऑफलाइन फॉर्म आपको घर बैठे कैसे भरना है। अगर मेरी दी हुई जानकारी आपको पसंद आता है तो मेरे वीडियो को लाइक कीजिए एंड ऐसे ही इन्फॉर्मेटिव वीडियो के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। आज के लिए बस इतना ही, मैं आपसे विदा लेना चाहूंगा। तब तक आप लोग देखते रहिए मेरा यूट्यूब चैनल FORM FILLUP की KNOWLEDGE। जय हिंद, जय भारत।